जय हिंद दोस्तों, मैं आनंद यादव, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल AS College में। प्यारे मित्रों, यह किताब से घातांक का चैप्टर चल रहा है, इसमें पहला बेसिक वीडियो अपलोड कर दिए हैं। दूसरा जो है 20 नंबर तक सवाल हो गया। आज 21 नंबर सवाल जो कि आपके बोर्ड पे दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पे 21 नंबर जो सवाल है। और वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ना किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल पे करके ऑन कर लीजिएगा। देखिए जैसे ये सवाल है ना कि सोलह है दो सौ छप्पन है, तो इसे हम घात के रूप में बनाएंगे, आधार दोनों का हम बराबर करेंगे। क्या? आधार दोनों का बराबर करेंगे। तो हम दो के घात में भी बना सकते हैं, दो के घात में ये भी बन जाएगा, ये भी बन जाएगा, और चार के घात में भी बना सकते हैं। तो बड़ी संख्या के घात में बनाइए ऐसे, तो चार के घात हम ये चार के घात दो हो जाएगा सोलह, जीरो दशमलव छत्तीस, और गुणते ये दो सौ छप्पन चार के घात चार होता है और यहाँ जीरो दशमलव जीरो सेवन है। दो का गुणा इसमें घात का घात में गुणा कर दीजिए तो चार के घात छत्तीस दूना बहत्तर दशमलव बहत्तर, और ये चार सात चौक अट्ठाईस, चार के घात जीरो दशमलव अट्ठाईस। ध्यान दीजिए कि ये आधार अगर बराबर है, आधार अगर इसका बराबर है तो घात आपस में क्या होता है, जुड़ जाता है। तो ये एक ही बार लिखेंगे। बहत्तर अट्ठाईस कितना, सौ होता है। दो अंक के पहले दोनों में दशमलव है तो दो अंक के पहले यहाँ भी दशमलव लगा दो, तो चार के घाते एक हो गया। चार के घाते एक कितना होता है, चार होता है सिर्फ। यही आपका आंसर होगा। आंसर ऑप्शन ए आपका राइट होगा। ठीक है, अगला सवाल, अगला सवाल ये देखिए, गुणा है और भाग है, दो ही चीज है, गुणा है भाग है, लेकिन पहले इसमें क्या किया जाता है, भाग किया जाता है, उसके बाद गुणा किया जाता है। तो हम इसे सॉल्व पहले करेंगे। गुणा में घात जुड़ता है और भाग में घात घट जाता है। तो पांच घात सेवन ऐसे लिखेंगे गुणते, उसके बाद इसमें देखिए भाग है ना तो घात घटेगा और आधार एक ही बार लिखेंगे। ये चार में से आठ गए माइनस चार, ठीक है, या इसको हाँ, और ये पांच पांच अब आधार बराबर है ना तो घात क्या होगा, जुड़ जाएगा। जब जोड़ेंगे तो प्लस माइनस से घटेगा, सात में से चार घटाएंगे तो पांच घात तीन, और पांच घात तीन जो होता है एक सौ पच्चीस होता है। बस यही आपका उत्तर होगा। ऑप्शन इसमें डी सही है ये। ठीक है, अगला सवाल देखिए, आठ है और एक सौ पच्चीस है, लेकिन घात इसका जो है क्या है, माइनस में है। अगर घात इसका माइनस में है तो ये अंक अगर आपस में बदल देंगे, पलटी करेंगे, इसका हर का अंश में, अंश का हर में, तो ये माइनस से क्या होगा, प्लस हो जाएगा। तो ये 125 को हम ऊपर लिखेंगे और 8 को नीचे लिख देंगे, तो घात क्या माइनस से प्लस में हो जाएगा। ये आपस में बदलने पर माइनस का प्लस, प्लस का माइनस होता है।
एक सौ पच्चीस पाँच की घात तीन होगा, ये आठ दो की घात तीन, तो हम पाँच बटे दो के घात हम तीन कर सकते हैं। अगर हम इतना बनाएंगे तो पचास पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, दो दूनी चार दूनी आठ हो जाएगा। और ये जो चार बटे तीन है ऐसे रहने दीजिए, ये हर में है ये अंश में है, कट जाएगा। अब पाँच घाते चार और दो के घाते चार आ जाएगा, तो पांच के घाते ये जो चार है ना, ये जो घात में चार है, ये पांच का भी घात है और दो का भी घात है, क्योंकि ब्रैकेट लगा है। तो पांच घात चार छह सौ पच्चीस होता है और दो के घात चार सोलह होता है। ये आपका उत्तर होना चाहिए छह सौ पच्चीस बटे सोलह, छह सौ पच्चीस बटे सोलह, ऑप्शन ए आपका राइट, पहला ही ऑप्शन मिल रहा है। अगला सवाल देखिए, ये वाला सवाल देखने में बहुत हार्ड लग रहा है लेकिन बहुत इजी है, बहुत सरल है। इसमें आपको क्या करना है, ये देखिए इसका जो घात आपस में गुणा करो और ये करणी का घात जो है बटे में जाता है, हर में होता है, करणी का जो घात होता है हर में होता है। देखो कैसे, ये जो पांच है सबसे लास्ट वाला, यहाँ पांच लिखेंगे, इसके घात में ये नौ है, फिर इसका घात चार है, तो गुणा होगा नौ गुणते चार, अब बटे में ये छह गुणते तीन कर देंगे, छह गुणते तीन, और फिर यहाँ कुछ नहीं तो गुणा माना जाएगा, यहाँ चार था यहाँ तीन था, ये नौ गुणते चार और छह गुणते तीन। अब उसके बाद फिर गुणे पांच घात वैसे ये नौ गुणते चार और बटे में ये तीन गुणते छह, तीन गुणते छह। अब जो कटे काट दीजिए। देखिए ये जो है आपका दो दूनी चार, तीन दूनी छह, और ये तीन तिहाई नौ से ये नौ कट जाएगा। ये भी सेम वही कंडीशन है, तीन दूनी छह और दो दूनी चार, और ये तीन और तीन तीन तिहाई नौ से ये नौ कट जाएगा। बचा क्या, पांच घाते दो और यहाँ पांच के घाते दो, तो पांच घात दो है और गुणते पांच घात दो है, इसका आधार बराबर है, देख रहे हैं पांच घात सब है ना, तो आधार हम बराबर ये एक बार लिखेंगे पांच और ये दो दो चार हो जाएगा, घात जुड़ जाएगा, पांच घाते चार आएगा। पांच की घात चार ऑप्शन क्या है, ऑप्शन आपका सी सही है। अगला सवाल देखिए, ये जो सवाल है पच्चीस नंबर, तेरह गुणे तेरह है गुणे में उनचास के घात में तीन बटे दो है। ये उनचास जो है सात के घाते हम दो कर सकते हैं, सात के घात में दो और गुणते तीन बटे दो तो पहले से है, ये दो से दो कैंसिल, लेकिन ये तेरह रहेगा और सात के घात ये तीन बचा है, सात के घात तीन कितना होता है, तीन सौ तिरालीस होता है, यहाँ तीन सौ तिरालीस लिख देंगे, तेरह से गुणा कर देंगे, तेरह तिया उनतालीस, तेरह चौका बावन और हासिल तीन, बावन तीन पचपन और हासिल पाँच, तेरह तिया उनतालीस और पाँच चौवालीस, चौवालीस उनसठ कौन सा है ऑप्शन, चौवालीस उनसठ ऑप्शन आपका बी, यही सही है। ठीक है, समझ में आ रहा हो तो वीडियो लाइक करिएगा, शेयर जरूर करिएगा। ठीक है, और देखिए अगला सवाल, ये भी बहुत ही अच्छा सवाल, चौसठ है ना, ये घात देख रहे हैं एक बटे तीन है, एक बटे तीन है, तो इसका भी ऐसा घात बनाइए घात तीन हो जाए, तीन से तीन कट जाए। ठीक है, तो यहाँ ये सात को ऐसे रहने देंगे, चौसठ चार के घात तीन और ये घात एक बटे तीन है, गुणते एक बटे तीन, एक बटे तीन और प्लस में ये जो सत्ताईस है ना, तीन की घात तीन होगा और गुणते एक बटे तीन तो पहले से है, एक बटे तीन यहाँ इतना हो गया। अब जो है इसका घात में तीन है, यहाँ भी तीन है इसका घात, टोटल इन, इन इतने का घात। ठीक है, अब उसके बाद इसका घात एक बटे चार है इसके ऊपर। अब जो है ये तीन से तीन तो कट जाएगा आपका, ये तीन से ये तीन कटा, ये तीन से ये तीन कटा, ठीक है, लेकिन चार और तीन सात हो जाएगा, चार तीन <clears throat> ये सात गुणते चार तीन सात, और यहाँ घात ये तीन बचा है तो तीन यहाँ लिख देंगे और इसके घात में एक बटे चार। अब ध्यान दीजिए, ये तो यहाँ माना जाएगा एक इसके ऊपर, तो तीन यहाँ है एक यहाँ है, गुणा में घात जुड़ जाता है तो सात के घाते ये तीन एक चार हो जाएगा, और यहाँ एक बटे चार है, एक बटे अगर चार है, अगर इसको हम काट देंगे तो कट जाएगा, बचा क्या सात घाते एक यानी सात ही होगा, यही तो आपका आंसर आना चाहिए, सात आंसर ए आपका ऑप्शन में है, सही है। अब अगला सवाल सत्ताईस नंबर जो सवाल है, उनचास घात तीन बटे दो है, उनचास को हम सात के घात दो कर सकते हैं। ठीक है, ये सात के घात में दो बना दीजिए और यहाँ तीन बटे दो ऑलरेडी है पहले से, और ये भी सात के घाते दो बनाएंगे और माइनस तीन बटे दो है। ठीक है, ब्रैकेट बंद कर दीजिए। अब यहाँ जो है आपका कटेगा, दो से ये दो कटा, ये दो से ये दो कट जाएगा, सात के घाते प्लस तीन है और सात के घाते माइनस तीन है, सात के घाते तीन जो है हम ऐसे लिख सकते हैं, और ये सात के घात माइनस है ना, हर में ले जाएंगे बटे में ले जाएंगे तो प्लस हो जाएगा, यानी वन अपान सेवन के पावर थ्री। जब इसका इसमें गुणा होगा तो घात क्या होगा, जुड़ जाएगा। इसको हम ऐसे कर सकते हैं, सात घात तीन गुणते सात के घात तीन और प्लस में एक है और बटे में सात के घात कितना है, तीन है। अब इसी को सात घात तीन ना, सात के घात जो तीन होता है और ये तीन है, आधार तो बराबर, घात जुड़ जाएगा, सात के घात कितना हो जाएगा, तीन तीन छः प्लस एक बटे में सात के घात तीन। लेकिन इस फॉर्म में, इस फॉर्म में आंसर नहीं है, आपको गुणा करके लिखना पड़ेगा। तो गुणा करेंगे तो सात के घाते चार होता है चौबीस जीरो एक, सात के घात चार चौबीस जीरो एक, यानी ये होता सात घाते चार, लेकिन सात घात छः होता है, ठीक है। अभी हमें को गुणा करना पड़ेगा, कितना, दो बार सात से, एक बार सात से गुणा करना, सात के सात जीरो, सात चौक अट्ठाईस, सात दूनी चौदह, चौदह और दो सोलह, ठीक है। फिर इसमें सात का गुणा करें, क्योंकि चार यहाँ एक पाँच और एक है छः, सात घात छः है, सात सत्ते उनचास, सात जीरो जीरो और चार हासिल, यहाँ नौ यहाँ चार, और सात आठ छप्पन, छप्पन छः, सात छंग बयालीस, बयालीस और हासिल पाँच, बयालीस पाँच सैतालीस सात, सात के सात और चार हासिल, सात चार ग्यारह। अब ये जो देख रहे हैं आप, इसमें ये सात घाते छः के बराबर इतना है, तो इसमें एक हम जोड़ देंगे तो उनचास से क्या हो जाएगा, पचास हो जाएगा। तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, इसके बराबर ये ग्यारह छिहत्तर पचास, यानी एक जोड़ देंगे, और ये सात घात तीन, तीन सौ तिरालीस होता है, यानी ये आपका हो जाएगा एक लाख सत्रह हजार छः सौ पचास, एक लाख सत्रह हजार छः सौ पचास कोई है, हाँ एक लाख सत्रह हजार छः सौ पचास बटे तीन सौ तिरालीस, ये आपका ऐसा ही होगा, ठीक है। ये आंसर आपका आएगा। अगला एस डी यादव समझ लीजिए, एस डी यादव की एक एक सवाल को बताएंगे, पूरा कंप्लीट करेंगे चैप्टर। देखिए अट्ठाईस नंबर, हाँ अट्ठाईस नंबर, ये सात हजार सात सौ छिहत्तर जो है छह के घात में पाँच होता है ये, लेकिन माइनस लगा है तो माइनस छह के घात क्या पाँच, ठीक है। अब माइनस छह घात पाँच और ऑलरेडी ये दो बटे पाँच है, ठीक है, दो बटे पाँच, तो ये पाँच ये पाँच कटेगा, माइनस छह के घात दो है, अब छह के घात दो बचा तो छह छंग छत्तीस हो जाएगा, छह का दो बार गुणा, और माइनस माइनस से प्लस हो जाएगा, तो यही आपका आंसर आना चाहिए छत्तीस ऑप्शन जो कि बी आपका सही है। अब अगला सवाल ये देखिए पांच घाते बारह है और एक सौ पच्चीस और यहाँ पंद्रह हजार छह सौ पच्चीस भाग में है इकतीस सौ पच्चीस, और सब जितना भी संख्या यहाँ पे दिया है सब क्या है, हर एक संख्या पांच के घात के रूप में होगा। तो ये पांच के घात बारह और गुणते ये पांच घात कितना तीन होता है, और ये भाग में है पांच के घात ये छह हो जाएगा, बराबर ये पांच की घात में पांच होगा यहाँ। और यहाँ ये जो क्वेश्चन मार्क है इसके जगह यक्स मान लीजिए, ठीक है, और ये 25 को पांच घात दो होता है और क्वेश्चन मार्क जगह पे यक्स, तो ये दो यक्स बना दीजिए, ठीक। अब जो है गुणा में घात जुड़ता है और भाग में घात घटता है, पांच घात बारह है और गुणते ये जो है भाग है ना, पहले इसे सॉल्व करेंगे, तीन में छह घटाएंगे तो माइनस तीन आएगा, माइनस तीन और बराबर ये पांच के घात में ये पांच है पांच है तो एक बार पांच लिखेंगे ये जुड़ जाएगा, दो यक्स और पांच, तो यहाँ टू यक्स प्लस फाइव होगा, ठीक है, और ये यहाँ पांच रहेगा। और ये बारह देखिए घात पांच है पांच है और बारह में से तीन घटा देंगे तो पांच घाते नौ आएगा, और ये पांच की घात क्योंकि यहाँ घात में जुड़ जाएगा और जुड़ने पर प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, बारह में से तीन गए नौ आएगा, और ये पांच घाते दो यक्स और प्लस में क्या है पांच। आधार अगर बराबर है <clears throat> आधार अगर बराबर है तो घात क्या आपस में बराबर होंगे, यानी ये पांच से पांच कैंसिल होगा, नौ के बराबर क्या हो जाएगा दो यक्स प्लस पाँच, पाँच इधर आएगा, नौ में से पाँच घट जाएगा चार हो जाएगा, और यहाँ दो यक्स, दो से काट देंगे यहाँ दो आ जाएगा बराबर यक्स, यक्स का वैल्यू क्या आया दो आया, जो कि ऑप्शन सी आपका सही है, ठीक है, ऑप्शन सी आपका करेक्ट होगा। <clears throat> अगला सवाल, अगला सवाल देखिए, एक मिनट पानी पी लेते हैं। अब देखिए ये तीस नंबर सवाल जो है बहुत ही इजी है, देख के घबराइएगा मत। यक्स घाते पांच है, यक्स घाते चार है ना, भाग में अगर भाग का चिन्ह है तो घात क्या है घट जाता है, तो पांच में चार घटाएंगे तो यक्स घाते कितना एक हो जाएगा, पांच में चार घटाएंगे एक हो जाएगा, ये घात तीन लगा है तीन लगा दीजिए, और यहाँ फिर भाग, और सुनिए यहाँ भी भाग यहाँ भी भाग, ब्रैकेट है ब्रैकेट के अंदर पहले ब्रैकेट के अंदर सॉल्व किया जाता है, उसके बाद और उसमें भी पहले छोटा मझला फिर बड़ा ब्रैकेट, उसके बाद भाग को सॉल्व किया जाता है, फिर गुणा को, फिर जोड़ को, फिर घटाना को, ये नियम होता है।
सिंप्लीफिकेशन का। और ये भागे में यक्स घात क्या है, दो है, और बराबर इसी के बराबर तो पूछ रहा है। देखो अब तीन एक के तीन यक्स घात तीन और भाग में यक्स घात दो है, यहाँ भाग का चिन्ह है तो घात घट जाएगा, घात आधार अगर बराबर रहेगा तो घात घटेगा, तो यक्स घाते तीन में से दो गए एक, यानी यक्स घाते एक का मतलब होता है सिर्फ यक्स ही, तो यक्स क्या होगा, ऑप्शन जो कि आपका डी सही है। अब अगला सवाल देखिए, हम्म इकतीस नंबर में टू प्लस वन है, दो के घाते दो प्लस वन है, दो घाते चार प्लस वन है, दो घाते आठ प्लस वन है, सब दो का घात ही है, तो इसे हम क्या करेंगे, दो एक तीन हो जाएगा, दो दूनी चार एक पाँच हो जाएगा, और दो घात चार सोलह होता है, एक सत्रह हो जाएगा, और ये दो घाते आठ दो सौ छप्पन होता है और एक ये दो सौ सत्तावन हो जाएगा, ठीक है, इतना हुआ। अब इसका इन तीनों का गुणा कर दीजिए, क्या इन तीनों का गुणा कर देंगे, सत्रह पचे पचासी, पचासी तीन या दो सौ पचपन होता है, तो यहाँ दो सौ पचपन और गुणते ये दो सौ सत्तावन है। लेकिन A square minus B square के फॉर्म में दिया है, तो हम A square minus B square का फार्मूला लगाएंगे, तो यहाँ फार्मूला लगाने से पहले हमें ये बनाना पड़ेगा, दो सौ पचपन जो है तो दो सौ छप्पन में से एक को घटा देंगे तब दो सौ पचपन आएगा, दो सौ छप्पन में से घटाएंगे दो सौ पचपन, और दूसरा क्या है दो सौ सत्तावन है, दो सौ छप्पन और प्लस एक जोड़ेंगे तब तो आएगा दो सौ सत्तावन, ठीक है। अब यहाँ इसको ए मानो और इसको बी मानो, ठीक है, यानी A minus B A plus B formula बन रहा है, A square minus B square होता है, तो हम इसका स्क्वायर करेंगे, यानी जैसे ये होता है, अगर ए प्लस बी दिया है और ए माइनस बी दिया है, या पहले इसको दिया बाद में इसको दिया है, तो क्या हो जाएगा, ए स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर हो जाएगा। तो उसी प्रकार हम करेंगे, इसका स्क्वायर दो सौ छप्पन का स्क्वायर और माइनस ये एक है बी का मान, तो एक का स्क्वायर, एक का स्क्वायर जो है एक ही होता है, इसलिए एक का स्क्वायर एक हम लिख देंगे, ठीक है। दो सौ छप्पन की स्क्वायर माइनस वन, दो सौ छप्पन की स्क्वायर माइनस वन, ऑप्शन आपका डी सही है, डी ऑप्शन सही है। अगला ये देखिए, रूट के अंदर रूट के अंदर रूट के अंदर रूट दिया है, लेकिन अगर ये अनंत बार होता, अगर ये अनंत बार होता, जैसे ये ऐसे रूट टू रूट टू फिर इसके अंदर रूट टू, ऐसे ऐसे करके यहाँ ये सिंबल होता इनडिफाइन का, अनंत बार होता, तो ये सिर्फ और सिर्फ यही दो आपका आंसर हो जाता। लेकिन यहाँ अनंत बार ना, एक लिमिटेड संख्या दिया है, एक लिमिटेड संख्या एक दो तीन चार पांच, सीमित संख्या पांच ही बार है। कितनी बार है? अगर हम ये जान लें कि इतना ही बार है पांच ही बार है, तब इसको कैसे लिखा जाएगा? देखो ये जो दो है ना, हम दो को यहाँ जो भी संख्या रहेगा उसको ऐसे लिख लेंगे। अब उसके बाद दो का हम पावर लगाएंगे, जितनी बार संख्या है, एक दो तीन चार पांच है, दो घाते पांच कितना होता है, दो घाते पांच जो होता है आपका बत्तीस होता है। तो बत्तीस जो है, बत्तीस में एक घटा के ऊपर लिखेंगे और बत्तीस को हम नीचे लिखेंगे, ये आपका आंसर होगा इकतीस बटे बत्तीस, इकतीस बटे बत्तीस, जो कि ऑप्शन आपका सी सही है। ठीक है, सी आपका सही है। अगला, हाँ यहाँ पे जो सवाल दिया है यक्स के बराबर ये टू रूट में, यहाँ अब तो रूट टू रूट टू दिया है, लेकिन बीच में क्या लगा दिया है, प्लस लगा दिया है, और प्लस लगाने के बाद ये अनंत है, ये आगे ऐसे डैश डैश करके दिया है कि आगे आता रहेगा। तो इसको कैसे करेंगे, जब लगातार दो फैक्टर बने, जब लगातार क्रमागत दो फैक्टर इसका अगर बन जाए, जैसे दो है ना, तो इसको हम क्या कर सकते हैं, दो गुणते एक, ठीक है। तो यहां अगर प्लस है तो बड़ी संख्या प्लस होगा और छोटी संख्या माइनस है, तो आपका आंसर क्या होगा, प्लस तो दिखाया नहीं जाता है, तो दो लिखेंगे और माइनस एक, जो कि ऑप्शन आपका ए सही है। लेकिन यही अगर माइनस दे देता तो बड़ी संख्या माइनस छोटी संख्या प्लस हो जाता। यहां जो चिन्ह रहेगा वो बड़ी संख्या के साथ में रहेगा, बस इतना याद रखिएगा। जब लगातार गुणनखंड हो, जैसे ये दो है, मान लीजिए बीस है, चार पंचे बीस, तीस है, बारह है, पंद्रह है, पंद्रह नहीं होगा, मान चलिए बारह है, तीस है, बयालीस है, तो ऐसे लगातार जब गुणनखंड होंगे तो उसमें बड़ी संख्या अगर प्लस रहेगा तो बड़ी संख्या प्लस होगा, छोटी माइनस, अगर माइनस है तो बड़ी संख्या माइनस, छोटी संख्या प्लस, जो चिन्ह रहेगा वो बड़ी संख्या के साथ में रहेगा बस। तो आपका आंसर क्या है इसमें, ऑप्शन ए सही है। अब जो है ये सवाल देखिए, रूट में बारह है, हाँ सेम वैसे है, तो इसका गुणनखंड क्या होगा, देखिए बारह है ना, तो चार गुणते क्या है तीन, गुणनखंड इसका क्या होगा, चार में तीन का गुणा करेंगे तो बारह आ जाएगा, तो प्लस है ना, तो बड़ी संख्या क्या होगा, प्लस है, छोटी संख्या माइनस है। तो इसमें पूछा है बराबर किसके, चार के, तीन के, छह के, छह से बड़ा, तो माइनस तो दिया नहीं है, तो प्लस है चार के बराबर, तो यही संख्या होगा चार के बराबर, ऑप्शन ए आपका होगा। बहुत ईजी है। अब अगला सवाल जो यहाँ दिया है, यदि एक अनंत श्रेणी, यहाँ यदि एक अनंत श्रेणी यक्स के बराबर यहाँ कट गया है ऊपर से, ये रूट है, ठीक है। रूट में छः है, फिर रूट में छः है, फिर रूट में छः, बीच में प्लस लगाया है। तो हमें ये देखना है सिर्फ ये जो छः है, तीन और दो का गुणनखंड होगा, जो कि लगातार गुणनखंड है। अगर लगातार गुणनखंड है तो बड़ी संख्या प्लस है तो बड़ी संख्या प्लस होगा और छोटी संख्या माइनस होगा, ये माइनस और ये प्लस होगा। तो इसमें ऑप्शन प्लस वाला दिया है सब, तो तीन है यहाँ, जो कि तीन यहाँ आ रहा है, ऑप्शन डी आपका सही होगा। पैंतीस नंबर हो गया। अब अगला नंबर, जब भी आप सवाल अगर एस डी यादव को लगा रहे हैं, जो भी सवाल फंसे फटाक से यूट्यूब चैनल खोलिएगा AS College, उसमें टाइप वाइज करके और पार्ट में करके डिवाइड करके हर एक वीडियो बनाया गया है, हर एक सवाल आपको मिल जाएगा, तो वहाँ से आप देख सकते हैं। प्लेलिस्ट इसका बनाया गया है SD Yadav maths के नाम से। हाँ, अब ये देखो एक है एक है, अब जिसका गुणनखंड अगर नहीं बन पाता है तब क्या करोगे? अगर गुणनखंड न बन पाए तब क्या करोगे, जिसे लगातार गुणनखंड ना हो? तो वहां पे कंडीशन ये है कि अगर प्लस वाला दिया है तो यहाँ वन प्लस रूट में वन प्लस फोर एक्स लिखेंगे, यक्स जो है ये वैल्यू होगा जो जो यहाँ दिया रहेगा, ठीक है, जो संख्या दिया, और बटे में टू, ठीक है, ये निकालेंगे प्लस वाले के लिए। अगर माइनस वाला दिया रहे तो यहाँ माइनस वन, बाकी सब वही रहेगा, ठीक है। ये ये फार्मूला लगा देंगे, आ जाएगा। तो यहाँ प्लस वाला दिया है ना, तो हम इस प्लस वाले का फार्मूला लगाएंगे, तो यहाँ वन रखेंगे और प्लस वन प्लस रूट में वन प्लस फोर एक्स है ना, तो फोर एक्स में, हाँ फोर में एक का गुणा, यक्स के जगह पे यहाँ एक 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 दिया है तो एक लिखेंगे, बटे में टू लिखेंगे, तो यहाँ वन प्लस रूट में चार के चार और एक, ये पाँच हो जाएगा, पाँच बटे दो। अब ये जान लीजिए रूट में पाँच का स्क्वायर कैसे निकाला जाए, जिसका परफेक्ट स्क्वायर ना निकाला जा सके, पूर्ण वर्ग ना हो, उसका वर्ग वर्गमूल कैसे लिया जाता है ये जान लीजिए। हम देखिए ये पाँच है ना, तो रूट में हम पाँच को क्या लिख सकते हैं, रूट में अगर रूट में पाँच दिया है तो इसको हम कह सकते हैं क्या, रूट में चार और प्लस वन, तो चार का वर्गमूल ले सकते हैं ना। अब इसको हम ऐसे करेंगे, चार का वर्गमूल दो होता है और प्लस ये एक जो है ना, यहाँ एक बटे में वन, ये जो वन है यहाँ वन लिखेंगे, अपान इसका डबल करके यहाँ लिखेंगे, दो दूनी चार। अब ये टू प्लस चार से काटेंगे, टू पॉइंट, हाँ यहाँ पे आ, कटेगा तो ये जीरो दशमलव चार दूनी आठ, चार पंचे बीस, यानी जीरो पॉइंट टू फाइव, ठीक है। तो ये हो जाएगा टू पॉइंट टू फाइव। तो हम यहाँ फाइव छोड़ दीजिए, एक ही अंक तक लेंगे, एक अंक तक लेंगे, दो दशमलव दो। तो ये वन प्लस ये टू पॉइंट टू लेंगे और बटे में दो, तो दो दशमलव दो में एक जोड़ेंगे, तीन दशमलव दो बटे में दो। अगर इसको हम काट देंगे तो क्या आएगा, सोलह दूना बत्तीस होता है, एक दशमलव छः आएगा। एक दशमलव छः जो है किसके बीच में है, ये एक दशमलव छः एक से बड़ा होगा और दो से तो छोटा है एक दशमलव छः, तो ये हो जाएगा एक और दो के बीच में, एक तथा दो के बीच में। यही ऑप्शन आपका सी ऑप्शन आपका राइट है, सही है। अगला सवाल, रूट के अंदर रूट ये भी दिया है, लेकिन इसका गुणनखंड हो जाएगा, इसका दो गुणते एक, अब दो गुणते एक, दो के दो हो जाएगा, लगातार गुणनखंड है एक और दो, लेकिन ये प्लस में तो बड़ी संख्या प्लस होगा, छोटी संख्या माइनस हो जाएगा। तो ऑप्शन में आपको ये प्लस वाला सब दिया है तो प्लस में ऑप्शन बी आपका सही है। सेम सवाल है, सेम सवाल, इसका दो एक, एक माइनस हो छोटा और ये बड़ा प्लस, यही ऑप्शन है सही है। रिपीट कर दिया सवाल को। अब जो है, हाँ यहाँ तीन और तीन दिया है, इसका गुणनखंड लगातार क्रमागत गुणनखंड नहीं हो सकता है। जब गुणनखंड लगातार ना हो सके, ये तो यक्स का वैल्यू दिया है ना, यानी जो फार्मूला हम लगाते हैं वन प्लस प्लस वाला है तो प्लस वन जो है प्लस में लिखेंगे, और वन प्लस फोर एक्स बटे में टू है, ठीक है, बराबर ये वन रहेगा और प्लस रूट में one plus four into x का वैल्यू तीन है, तीन लिखेंगे, और बटे में क्या, बटे में फार्मूला में दो है तो यहाँ दो लिख देंगे। यहाँ वन प्लस ये चार तीन बारह एक तेरह हो जाएगा और बटे में ये दो, ठीक है। अब बटे में ये जो दो है, अब ध्यान दीजिए तेरह जो है ये पूर्ण वर्गमूल नहीं हो सकता इसका, ठीक है, दशमलव में आएगा तो दशमलव में कैसे निकाला जाएगा, तेरह जो है आपको अभी हमने बताया रूट में ये तेरह है, रूट में तेरह को हम क्या कर सकते हैं, ऐसी संख्या देखना है जिसका वर्गमूल निकाला जा सके, ठीक है। तो नौ का इससे छोटी नौ है, नौ का वर्गमूल निकाला जा सकता है, ध्यान नौ लिखेंगे और प्लस चार होगा, नौ चार तेरह, तो नौ का वर्गमूल क्या होता है, तीन होता है, और प्लस में यहाँ हम चार लिख देंगे, इसका वर्गमूल नहीं निकालेंगे दूसरी वाली संख्या का, चार बटे में इसका डबल करके यहाँ लिखेंगे, इसमें दो का गुणा करके तीन दूनी छह। अब ये तीन प्लस इसको हम काटेंगे अगर ये तीन और प्लस इसको काट दीजिए, जीरो दशमलव छः छः छत्तीस, जीरो दशमलव छः आ जाएगा। तो यानी ये तीन दशमलव छः हो जाएगा। क्या? तीन दशमलव छः हुआ। तो यहाँ वन प्लस, यहाँ जो आपका बनेगा one plus three point six तेरह का, और बटे में ये दो। अब ये एक इसमें जोड़ दीजिए चार दशमलव चार दशमलव छः बटे में दो, इसको काट देंगे तो दो दशमलव तीन हो जाएगा। और दो दशमलव जो तीन है, दो दशमलव तीन दो से बड़ा होगा और तीन से छोटा होगा, दो से बड़ा तीन से छोटा, दो और तीन के बीच में ही आएगा दो दशमलव तीन, तो दो से बड़ा ये है और तीन से छोटा, यानी ये ए का मान दिया है यहाँ पे, ठीक है, ए बराबर दिया है ना, तो यही होगा, दो से बड़ा तीन से छोटा, क्या दो से बड़ा तीन से छोटा दो दशमलव तीन आएगा। ऑप्शन सी आपका सही है। अगला सवाल देखिए, हाँ छह है। अब यहाँ आपको ध्यान देना होगा, ये छह है तो दो तिहाई छह होता है, क्या दो तिहाई छह। अब इसमें आपको बड़ी संख्या प्लस रहेगा और छोटी संख्या माइनस रहेगा, तो बड़ी संख्या प्लस प्लस तीन आना चाहिए, ऑप्शन डी आपका सही है, बस, और इसमें कुछ नहीं करना है, ठीक है। अब अगला सवाल देखिए इकतालीस नंबर। अब इसमें एक चीज देखना है कि जो लास्ट में वर्गमूल दिया है इसका तो वर्गमूल हम निकाल सकते हैं, तो यहीं से शुरू करेंगे, तो इसका वर्गमूल आएगा बारह, एक सौ चौवालीस वर्गमूल बारह, बारह बावन में जोड़ देंगे चौसठ हो जाएगा, और चौसठ रूट में रहेगा, चौसठ का वर्गमूल क्या हो जाएगा आठ आ जाएगा, आठ इसमें हम जोड़ देंगे दो सौ अड़तालीस आठ दो सौ छप्पन, और तो ये जो है दो सौ छप्पन रूट में रहेगा, दो सौ छप्पन का वर्गमूल अगर निकाल लेंगे तो क्या आएगा सोलह, जो कि ऑप्शन आपका डी सही है। इसको ऐसे सॉल्व करना, देखिए दो सौ अड़तालीस को ऐसे रहने दो और प्लस रूट में ये बावन है, लेकिन ये रूट के बाहर ले लो तो इस वाले रूट में आ जाएगा क्या बारह। अब ये जो है दो सौ अड़तालीस और प्लस बारह बावन क्या होगा चौसठ, तो दो सौ अड़तालीस जो है ये मन में सॉल्व करोगे ज़्यादा बेहतर होगा, फटाक से सोचते चले आओ। चौसठ का क्या होगा आठ, तो ये क्या होगा दो सौ छप्पन, और दो सौ छप्पन का वर्गमूल क्या होता है सोलह, बस यही आंसर आएगा आपका, ऑप्शन डी सही है।
हाँ ये देखिए सेम वही कंडीशन है कि इस तरफ से देखेंगे ये जो है चार जीरो है वर्गमूल में, बाहर आएगा दो जीरो हो जाएगा, यानी सौ, इसका दस हजार है, इसका वर्गमूल सौ हो जाएगा। सौ में चौवालीस जोड़ देंगे अगर तो कितना हो जाएगा एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस का वर्गमूल आएगा बारह, तो इसमें हम बारह जोड़ देंगे किसमें, चार में, बारह चार सोलह, सोलह का वर्गमूल चार होता है। ऑप्शन आपका सी सही है। हाँ अब ये बहुत ही मजेदार सवाल है, बहुत ही बढ़िया है। देखिए रूट के अंदर रूट के अंदर, लेकिन इसमें जो है सात प्लस चार रूट थ्री दिया है। अगर रूट के अंदर एक संख्या पूर्ण संख्या रहे और दूसरी संख्या प्लस या माइनस करके उसके बाहर या टोटल अंदर अगर रूट में दिया है तो ये ए प्लस बी का होल स्क्वायर या ए माइनस बी का होल स्क्वायर का फार्मूला हम बना सकते हैं। अगर यहाँ प्लस है तो प्लस वाला फार्मूला, माइनस है तो माइनस वाला फार्मूला बनेगा। अब कैसे बनेगा देखो, ये चार चार रूट थ्री है ना, इसको हम ध्यान दीजिए ए प्लस बी का होल स्क्वायर फार्मूला में, यानी ए प्लस बी का होल स्क्वायर जो बनता है A square plus B square और प्लस टू ए बी, तो इसी से हम मालूम कर लेंगे कि ए का मान क्या है और बी का मान क्या है। देखो यहाँ जो दिया रहेगा इसी से मालूम होगा ए का। अब इसको टू ए बी में हम तोड़ेंगे, पहले तो हम दो का गुणा करेंगे, दो चार है ना, अब ये दो हो जाए, दो बचेगा, और गुणते में ये क्या है, रूट में टू है, ठीक है। टू ए बी, ये जो है ए का मान है और ये जो है आपका बी का मान है। तो यहाँ ए प्लस बी का जो होल स्क्वायर बनता है फार्मूला, उसमें A square plus B square होता है, तो ए का मान टू है, बी का मान रूट में टू है। देखो इसको ऐसे लिखेंगे, माइनस रूट में थ्री को रहने देंगे ऐसे, और प्लस ये रूट में तीन और प्लस आठ रूट में जो सेवन है ना, सेवन को हम करेंगे क्या, ए का स्क्वायर, इसका वर्ग, इसका वर्ग करेंगे तो सेवन ही आएगा। सॉरी यहाँ रूट टू नहीं है जी, यहाँ रूट में तीन है, तो रूट में तीन, तो क्या करेंगे, ए का मान दो का स्क्वायर और प्लस, या इसको ऐसे कर दो, ए का मान मिल गया दो और प्लस बी का मान मिला रूट में तीन, इसका क्या होगा, स्क्वायर होगा, क्योंकि ए प्लस बी का होल स्क्वायर, इसे अगर हम तोड़ेंगे तो यही आएगा। ये देखिए ए स्क्वायर दो का स्क्वायर और प्लस बी स्क्वायर रूट में तीन का स्क्वायर और plus two A B two into two into root में थ्री होगा, ये दो दूनी चार हो जाएगा और प्लस स्क्वायर से रूट कट जाएगा तीन आएगा, और दो दूनी चार और ये तीन, चार तीन सात, सात प्लस चार रूट तीन, सात प्लस चार रूट तीन, यही तो आ रहा है ना।
हाँ अब इसमें अब ये स्क्वायर है, ये रूट में है, तो स्क्वायर रूट कैंसिल हो जाएगा। जब स्क्वायर से रूट कैंसिल होगा, माइनस ये रूट में तीन और प्लस ये रूट में तीन है और प्लस ये आठ है, ये आठ और रूट में स्क्वायर से रूट कैंसिल होगा तो ये दो प्लस रूट में तीन हो गया, ठीक है। अब इसको हम बना सकते हैं माइनस रूट में तीन। मन में सोचो बहुत जल्दी ऐसे सवाल सॉल्व होते हैं। अब ये क्या है, ये तीन हो जाएगा, इसको हम या तो ऐसे कर सकते हैं, एक लाइन क्या बढ़ाओगे फालतू में, आठ दूनी सोलह और आठ रूट तीन हो जाएगा, यहाँ सोलह आएगा तीन, सोलह तीन उन्नीस हो जाएगा, ये उन्नीस और प्लस आठ रूट तीन। अब फिर वैसे ही बना, अब ये a plus B का होल स्क्वायर बन रहा है, ये आठ रूट तीन जो है, आठ रूट तीन में टू ए बी है, तो यहाँ टू गुड़ते क्या कर सकते हैं चार, दो लेना आपने से, उसके बाद बचा जो चार, और गुड़ते रूट में, रूट में तीन है, रूट में तीन है, ठीक है। ये ए का मान टू, ए का मान है, बी का मान है, ए का मान है और बी का मान है, तो ए का मान क्या रखेंगे हम, ए का मान चार रखेंगे और बी का मान क्या रखेंगे, बी का मान रूट में तीन, तो इसको हम क्या कर सकते हैं माइनस रूट में तीन और प्लस ये ए प्लस बी का होल स्क्वायर है, इसको ऐसे बना सकते हैं, ये चार और प्लस रूट में तीन का वर्ग अगर हम बनाएंगे तो स्क्वायर से रूट कैंसिल हो जाएगा, तो यही बचेगा ना, तो इसको हम कर सकते हैं इतने को चार प्लस रूट में तीन, ये प्लस ये माइनस कट जाएगा, बचेगा रूट में चार, और चार का वर्गमूल होता है दो, तो यहाँ दो आपका यही आंसर है, ऑप्शन बी आपका सही है। अगला सवाल, हाँ अब देखो इधर से वर्गमूल लेते चले आएंगे, इसका वर्गमूल सात होगा, सात में जोड़ेंगे कितना आएगा उनतीस सात छत्तीस, छत्तीस का वर्गमूल छः आएगा, छः उन्नीस में छः जोड़ देंगे, उन्नीस छः पच्चीस, पच्चीस वर्गमूल पाँच आएगा, पाँच ग्यारह में जोड़ देंगे, ग्यारह पाँच सोलह, सोलह का वर्गमूल चार आता है, चार पाँच में जोड़ देंगे, पाँच चार नौ, नौ का वर्गमूल तीन आएगा, तो ऑप्शन आपका ए सही होगा। अगला सवाल दो सौ अड़तालीस प्लस बावन और रूट में एक सौ चौवालीस, ये सवाल शायद हो चुका है, यानी इसका वर्गमूल बारह आ जाएगा, बारह इसमें जोड़ देंगे चौसठ, चौसठ वर्गमूल आठ आएगा, आठ इसमें जोड़ देंगे दो सौ छप्पन, दो सौ छप्पन वर्गमूल सोलह आ जाएगा, ऑप्शन बी आपका सही होगा। अगला, हाँ ये जो है इसका वर्गमूल लेंगे क्या आएगा उनचास होता है, इसका वर्गमूल उनचास होता है, और उनचास एक सौ छिहत्तर में जोड़ देंगे तो उनचास का एक सौ छिहत्तर नौ छः पंद्रह और सत्रह चार इक्कीस एक बाईस, दो सौ पच्चीस, दो सौ पच्चीस वर्गमूल क्या होता है पंद्रह होता है, और पंद्रह ऑप्शन आपका बी सही है।
फिर वैसे ही सवाल आया, सेम सवाल वही है, यही ऑप्शन होगा ये। इसके पहले वाला जो सवाल आपका लग चुका है, ये वाला सवाल, यानी ध्यान दीजिए, या लगा देते हैं, चलिए देख लीजिए इसको ऐसे मन में। माइनस रूट तीन रहेगा और प्लस में ये रूट में तीन और प्लस ये आठ, और ये जो है two A B two root three, A का मान टू मिलेगा और रूट बी का मान तीन, इतना हो जाएगा। अब इसका गुणा इसमें हो जाएगा, अब माइनस रूट में तीन और प्लस ये देखो आठ दूनी सोलह, सोलह तीन उन्नीस, उन्नीस सौ प्लस आठ रूट तीन हो जाएगा, आठ रूट तीन। अब इसमें टू ए बी बनाएंगे तो टू गुणते फोर यानी टू इंटू फोर हो जाएगा, तो ए का मान चार और बी का मान रूट थ्री है, तो चार रूट थ्री आएगा, तो स्क्वायर करें, स्क्वायर कड़ी कटेगा तो माइनस रूट तीन और यहाँ हो जाएगा चार और प्लस रूट में तीन, तो रूट तीन प्लस माइनस कट गया, चार का वर्गमूल दो होगा, आपका ये आंसर आएगा। हाँ अब ये देखो पंद्रह के घात दो, दो सौ पच्चीस होगा और दो के घाते छः कितना होता है, चौंसठ होता है, तो वही जोड़ देंगे, ये चौंसठ यहाँ लिखेंगे और यहाँ दो सौ पच्चीस कितना हो जाएगा, चौंसठ दो सौ पाँच चार नौ, छः दो आठ और दो सौ नवासी, दो सौ नवासी का वर्गमूल सत्रह होता है, दो सौ नवासी का वर्गमूल सत्रह होता है। ये देखिए यहाँ चौंसठ है, ठीक है, ये देख लो चौंसठ का यहाँ पाँच सौ तेरह ऐसे रहने दीजिए, पाँच सौ तेरह माइनस एक सौ चौवालीस वर्गमूल बारह माइनस यहाँ इसका वर्गमूल नौ माइनस चौंसठ का क्या होगा, चौंसठ का आठ होता है। पाँच सौ तेरह में से बारह आठ बीस नौ उनतीस, पाँच सौ तेरह में से ये उनतीस को हम घटा देते हैं, ये तीनों जोड़ लेंगे, माइनस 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 जुड़ जाएगा। अभी पाँच सौ तेरह में से उनतीस घटाएंगे तो चार सौ चौरासी आ जाएगा, चार सौ चौरासी, क्योंकि तेरह में से नौ गए चार और यहाँ दस में दो गए आठ, यहाँ चार बचा चार। अब चार सौ चौरासी को वर्गमूल होता है बाईस, तीस तक तो वर्गमूल याद कर लीजिए, चार सौ चौरासी का वर्गमूल बाईस होता है, बाईस ऑप्शन ए आपका सही है। अब ये देखिए, ये तो लगातार गुणनखंड है, अनंत तक दिया है अगर, तो इसका हम लगातार क्रमागत गुणनखंड होगा क्या, पाँच और चार, तो बड़ी संख्या प्लस छोटी संख्या माइनस, क्योंकि प्लस है, तो यही होगा ऑप्शन पाँच, जो कि ऑप्शन में है, ऑप्शन बी आपका सही है, नोट कर लीजिए। और हो गया फिफ्टी नंबर तक हुआ। अब पचास नंबर के बाद अगले दिन।